Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर प्रिंसेस कट नेट वाले ब्लाउज की कटिंग करना सिखाएंगे। तो यहाँ पर हमारे पास नेट का कपड़ा है, इसमें दोनों तरफ से देखिए कढ़ाई है, तो कढ़ाई हम पीछे और आगे वाले पल्ले पर लाएंगे। और यहाँ पर हमारे पास अस्तर है, अस्तर इसमें ही निकला था, ठीक है। तो चलिए इसकी कटिंग पहले कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर पीछे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो अस्तर को हमें अच्छे से फोल्ड करके बिछाना है। यहाँ पर हमारी ब्लाउज की लंबाई तेरह इंच है, तो एक इंच का हमें मार्जिन लेना है, तो चौदह इंच पर निशान लगा लेंगे। और यहाँ से शोल्डर की चौड़ाई नापेंगे, तो शोल्डर की चौड़ाई हम यहाँ पर छः इंच रखेंगे। और यहाँ से आर्मोल की लंबाई रखेंगे, आर्मोल की लंबाई भी छः इंच रखेंगे। और डेढ़ इंच पर हमें आर्मोल की गुलाई कर देना है इस तरह से। और सीने की चौड़ाई हमारी चौंतीस इंच है, तो चौंतीस के चौथाई भाग हुए साढ़े आठ इंच, तो साढ़े आठ इंच पर हमें निशान लगाना है। और यहाँ पर हमें डेढ़ इंच का मार्जिन लेना है। और कमर की चौड़ाई हमारी अट्ठाईस इंच है, तो अट्ठाईस के चौथाई भाग हुए साढ़े सात इंच। और एक इंच प्लेट के लिए मार्जिन लेंगे, तो यहाँ पर भी हमें साढ़े आठ इंच पर निशान लगाना है और डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। तो हमने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। और यहाँ पर गले का निशान मैंने नहीं लगाया है, क्योंकि जो हमारा नेट का कपड़ा है उसमें पहले से ही गला बना हुआ है, तो उसी हिसाब से हमें गले को बनाना है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर गले का निशान नहीं लगाया है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो हमने यहाँ पर कटिंग कर लिया है। तो अब हम यहाँ पर प्लेट का निशान लगाएंगे, तो चौड़ाई साढ़े पाँच इंच रखेंगे और यहाँ पर लंबाई चार इंच रखेंगे। ये हमारी पीछे की तरफ प्लेट आ जाएगी एक इंच चौड़ी। तो यहाँ पर हमारी कटिंग हो गई है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, आगे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो फिर से हमें अस्तर को अच्छे से फोल्ड करके बिछाना है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसके ऊपर पीछे वाले पल्ले को रखेंगे, इस तरह से रख लेना है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से मैंने पल्ले को रख लिया है। अब हम यहाँ पर निशान लगाएंगे। आर्मोल की साइड से हमें सेम निशान लगाना है और ऊपर की तरफ भी सेम निशान लगा देंगे। और यहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगाना है और नीचे की तरफ हमें डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पर निशान लगाएंगे। तो लंबाई में मैंने यहाँ पर देखिए डेढ़ इंच ज़्यादा रखा है और यहाँ से भी मैंने डेढ़ इंच ज़्यादा रखा है और ऊपर की तरफ आधा इंच ज़्यादा रखा है, ठीक है। फिर हम यहाँ पर इस पल्ले को हटा देंगे।
यहाँ पर आर्मोल की लंबाई हमारी छः इंच है तो छः इंच पर निशान लगा देंगे और एक इंच पर आर्मोल की गोलाई करेंगे। पीछे वाले पल्ले की हमारी डेढ़ इंच की गोलाई है। अब हम यहाँ पर प्रिंसेस कट का शेप देंगे तो चौड़ाई में हमें साढ़े तीन इंच पर निशान लगाना है। फिर हम यहाँ पर डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, लंबाई में चार इंच पर निशान लगा देंगे और इस तरह से पहले सीधी लाइन खींचेंगे और यहाँ पर हमें कुछ इस तरह से शेप देना है, ठीक है। इस तरह से हमें प्रिंसेस कट का शेप देना है। बहुत ही आसान तरीके से आप इस वीडियो में सीख जाएंगे कि किस तरह से मैंने प्रिंसेस कट ब्लाउज को बनाया है। अब हम यहाँ पर भी कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पर भी मैंने गले को नहीं कटिंग किया है क्योंकि जो हमारा गला बना हुआ है उसी हिसाब से हमें कटिंग करना होता है। तो इस तरह से मैंने कटिंग कर लिया है। अब हमें यहाँ पर भी प्रिंसेस कट का जो शेप है उसी हिसाब से हमें कटिंग करना है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से मैंने कटिंग कर लिया है। इस तरह से हमें दोनों पल्ले को ज्वाइंट करना है, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, नेट वाला पल्ला लेंगे और इसको हमें बिल्कुल एक बराबर करके रख लेना है, ठीक है। और यहाँ पर निशान लगा लेंगे। तो निशान हमें यहाँ पर लगाना है साढ़े तेरह इंच पर और यहाँ से हमें नीचे की तरफ भी निशान लगा देना है। नीचे की जो हमारी किनारी ये निकल रही है तो उसको निकाल देंगे। और गले की लंबाई हमारी साढ़े आठ इंच आ रही है। अगर आपको गले की लंबाई और ज़्यादा रखनी है तो आपको लंबाई में ऊपर से और ज़्यादा रखना होगा, इससे हमारी गले की लंबाई ज़्यादा हो जाएगी। तो पल्ले को रख के यहाँ से हमें कटिंग कर देना है। और जो हमारा नेट का कपड़ा है इसको ज़्यादा कटिंग करेंगे क्योंकि सिलने के बाद हमें इसको अच्छे से कटिंग कर देना है। तो नीचे की जो हमारी किनारी है इसको निकाल देंगे। यहाँ पर नंग है तो कटिंग करने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। तो हमारी यहाँ पर पीछे वाले पल्ले की कटिंग हो गई है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, फिर से पल्ले को लेंगे और इसको हमें अच्छे से फोल्ड करके बिछाना है। जो हमारा गला है इसको बिल्कुल एक बराबर रखेंगे। तो गले की लंबाई हमारी पाँच इंच रहेगी तो आधा इंच का मार्जिन छोड़ के साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा देंगे और गले की चौड़ाई हमारी तीन इंच रहेगी। अब हम यहाँ पर इसके ऊपर आगे वाले पल्ले को रख लेते हैं कुछ इस तरह से। रखने के बाद हम यहाँ पर भी इसको भी कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा ज़्यादा नेट नहीं है तो इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ही मार्जिन छोड़ते हुए कटिंग करेंगे।
नीचे से भी बराबर कटिंग करेंगे। तो एक पल्ला हमारा कटिंग हो गया है और जो आगे का जो दूसरा पल्ला है तो इसको भी हम यहाँ से कटिंग करेंगे। तो नेट को इस तरह से रखेंगे और इसके ऊपर इस वाले पल्ले को रख लेते हैं। अच्छे से बिल्कुल एक बराबर रखेंगे और रखने के बाद हम यहाँ पर इस वाले पल्ले को भी कटिंग कर लेते हैं। तो मैंने इस वाले पल्ले को भी कटिंग कर लिया है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, बाजू की कटिंग करेंगे। तो फुल बाजू हम यहाँ पर बनाएंगे। तो नेट को हमें अच्छे से फोल्ड करके बिछाना है। जो हमारे यहाँ पर डिजाइन बनी है तो इसको बिल्कुल एक बराबर रखेंगे और इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, निशान लगा देंगे और नीचे की तरफ हमें एक या डेढ़ इंच का मार्जिन लेना है तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। और बाजू की लंबाई हम यहाँ पर साढ़े सत्रह इंच रखेंगे तो यहाँ पर निशान लगाएंगे। और चौड़ाई में हमें सात इंच पर निशान लगाना है और मोहरी हमारी पाँच इंच की रहेगी तो यहाँ पर निशान लगाएंगे। तो हमने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर बाजू की कटिंग करेंगे। यहाँ पर हमारी चौड़ाई में थोड़ा सा नेट कम है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो ऊपर का नेट बचा था तो इसको हम यहाँ पर लगा लेंगे। इससे हमारी चौड़ाई बाजू की है वो बढ़ जाएगी। तो इसको यहाँ से कटिंग कर लेते हैं। तो ये पट्टी हम क्या करेंगे, यहाँ पर लगाएंगे आगे की साइड। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हल्की सी गहराई देंगे। ये वाला हिस्सा हमारा आगे की तरफ रहेगा तो यहाँ पर कट लगा देंगे। तो हमारी बाजू की कटिंग हो गई है। और देखिए इसको मैंने सिल भी लिया है, तो इसको मैंने किस तरह से सिला है तो इसकी हम अलग सी वीडियो बनाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोग को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।